Hello guys, good evening. तो मैंने ऑर्डर किया था ऑनलाइन, परचेज़ किया है मैंने मिनी चॉपर। तो देख सकते हैं आप, हैंडी चॉपर है, हैंडी चॉपर। तो करते हैं इसे ओपन और देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर। तो इसका जार देख सकते हैं आप, और इसके प्लास्टिक को हटा देते हैं अब। ये देखें, ये है जार, और बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है ग्रे और रेड का, और ट्रांसपेरेंट है जार। तो यहाँ मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काटे हैं प्याज, टमाटर, ये सब कुछ इसमें अलग अलग से ग्राइंड हो जाएंगे। तो देखें कैसे कैसे होते हैं। ये है ब्लेड और एक है दूसरा लस्सी, और जैसे मैंगो शेक शेक वगैरह बनाना हो जैसे। तो ये वाला है जो ये बहुत ही शार्प है। बच्चों के घर वाले थोड़े दूर ही रखें इस इन चीज़ों को, खुद भी उंगलियों से टच ना करें, बहुत ही शार्प है ये। तो इसको जार को करेंगे हम इसमें सेट, ब्लेड वाला जो है ये, और इसमें डालेंगे हम प्याज। अब बड़े बड़े टुकड़ों में काटना है, चार एक प्याज लेके चार टुकड़े करने बड़े। तो ये वाला जो है ये जब आपने लस्सी बनानी है गर्मी में, जैसे गर्मी आ रही है या शेक वगैरह बनाना, तो तब ये दूसरा वाला लगाना है इसमें। तो इस तरह से लगाएं इसको, तो ब्लेड वाला बाहर निकाल दें, फिर इसको इसके अंदर ऐसे फिट करना है। तो अब डाले मैंने प्याज, आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी डाल सकते हैं, चार से पाँच प्याज ईज़िली इसमें चॉप हो जाएंगे अच्छे से। तो देख सकते हैं आप, ऐसे करना है इन्हें इसे, और बहुत ही बारीक चॉप हुए हैं, ये देखें, देख सकते हैं आप गाइस कितने बारीक हुए हैं आसानी से। ये देखें, बिना आंसू आए हुए, छुरी से तो आंसू ही आंसू आते हैं, ये बिना आंसू के है, इसमें कभी आंसू नहीं आएंगे। अब करते हम ग्रीन चिली को, ग्रीन चिली, अदरक और लहसुन, तो इनको आप एक साथ भी डाल सकते हैं, कम क्वांटिटी के भी इसमें चॉप हो जाते हैं। करते हैं ग्रीन चिली को, चार से पाँच डाली है मैंने हरी मिर्च, तो कम क्वांटिटी वाले भी हो जाते इसमें और ज़्यादा वाले भी। अगर बहुत सारी क्वांटिटी में करना आपने प्लेट भर के, ज़्यादा फैमिली है तो बड़ा ऑर्डर कर सकते हैं आप। इस तरह से मेरे ग्रीन चिली भी बिल्कुल बारीक टुकड़ों में चेंज हो रही है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल बारीक, जैसे हम काट भी नहीं पाते छुरी से इतना, तो उससे भी ज़्यादा, और हाथ कटने का भी डर रहता है, इसमें तो बिल्कुल इजी है और आपके हाथ में मिर्चें भी नहीं लगेगी। ये देखें आप कितनी बारीक हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप।
प्याज भी कितने बारीक हो गए हैं, टमाटो भी। तो अब छुरी से कटिंग आप तो बहुत ही टाइम लगता है। ये दूसरा है लस्सी के लिए, ऐसे लगाना इसे देख सकते हैं आप। इस तरह से लगाएँ जब शेक वगैरह बनाना है, जैसे गर्मी आ रही तो इस तरह से, और इसे बस ऐसे ही खींचना है जैसे मैंने बताया इस तरह से तो आपकी लस्सी और शेक मिनटों में तैयार हो जाएगा। ना बिजली का झंझट भी नहीं है इसमें, हाथ से ही करना है। ये देख सकते हैं आप इसकी यहाँ यहाँ कैसे कैसे ग्राइंड किया अलग अलग से। सारी इन्फॉर्मेशन दी है इसमें और इस तरह से बहुत ही अच्छे से ग्राइंड करता है। और हर चीज़ अलग अलग कर सकते हैं आप, कम क्वांटिटी में भी, ये नहीं कि दो चार मिर्चें तो नहीं करेगा। बहुत ही अच्छा है जार भी इसका, देख सकते हैं आप। और ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है और इसकी कॉस्ट भी यहीं दी है, एक साइड में कॉस्ट दी आप देख सकते हैं अच्छे से, मैंने वीडियो में डाल रखा है। ये देखें कितना अच्छा लग रहा है सारा मिनटों में, पाँच मिनट में ढेर सारा ग्राइंड हो जा, कट हो जाता है इसमें, चॉप हो जाता है मतलब मिनटों में। तो जार देखें आप, और बहुत ही अच्छा है। और इसकी निचली साइड सबसे अच्छी बात है कि रबड़ लगा है इसमें, कहीं भी खिसक नहीं सकता ये, जब आप चॉप कर रहे होंगे तो एक जगह स्थिर रहेगा ये। ढक्कन भी बहुत ही अच्छा है इसका। तो ये देख सकते हैं इसके आप सारा इन्फॉर्मेशन दिए यहाँ पर, ये है सेवन हंड्रेड फोर्टी फाइव का। तो गाइज़ मुझे अभी ऑफ में चला है तो मुझे पड़ा है थ्री हंड्रेड का। जल्दी से जल्दी ऑर्डर कीजिए, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये और बहुत ही मिनटों में चॉप करता है। तो ये तो किचन का राजा बन गया। तो इसे जल्दी से जल्दी ऑर्डर करें, अभी ऑफ में चला है। तो आपका सेवन हंड्रेड फोर्टी फाइव का थ्री हंड्रेड में मिल जाएगा। मैंने भी थ्री हंड्रेड में ही परचेज़ किया इसे। ये देखिए इस तरह से करें और बहुत ही अच्छा है और मिर्चें भी हाथों में नहीं लगेगी, लहसुन भी चार पाँच।